नमस्कार सातियों श्वागत आप सभी का ब्राइट एग्रो ग्लासिस की डिजिटल प्लेट प्रम पर सातियों आज अपन चर्चा करने वाले हैं जेट 2024 के बारे में सबी विद्यारतियों को दो तीन क्यूशन है जो की प्रेशान कर रहे हैं और कुछ उनके एरर आ रहा है दो तीन क्यूशन मन में रहते हैं और अभी तक जिनोंने काउंसलिंग नहीं करवाई उनके लिए तो बहत मैटोपून रहने वाले हैं सातियों सबसे पहला है कि ऑप्शन फोरम में कोलेज का करम परिवर्तन हम कर सकते हैं क्या ऑप्शन फोरम हमने फिल अप कर दिया अब हम इसमें चेंज कर सकते हैं क्या इसके बाद में नेक्ष्ट आता है कि सर पेमेंट हो गया पर वहाँ पर तो कुछ सोई नहीं हो रहा हमारे को कि आपका पेमेंट कट गया का आपकी रिशिप्ट आई या नहीं आई ये सो नहीं हो रहा इसके बाद में नेक्ष्ट है कि सब भी गौर्वेंट कॉलेजेज और इसके साथ में रिजल्ट कब आएगा मतलब है सब भी गौर्वेंट कॉलेजेज हमारे को लगानी है कुछ स्टुडेंट तेरे कॉलेज लगा रहे हैं कुछ बीस लगा रहे हैं वो अपना option फोरम बेज रहे हैं बरने के बाद में कुछ 30 लगा रहे हैं कुछ 41 लगा रहे हैं अरे साथियों अभी तक आपको ये नहीं पता कि टोटल गौर्वेंट को लेजे कितनी है तो साथियों मैं बता देता हूँ इन सबी questions के आपको जवाब मिलने वाले हैं और अगर आपको जेट की पूरी counseling process में अगर कुछ इवी गलती नहीं करनी है और आपको संपूर्ण update जाननी है तो सबसे पहले आप एक mobile number सहीव कर लीजिएगा ये है 8690596638 इन नमबरों पर आप पहले तो WhatsApp message कीजिए आपको जल दी WhatsApp जो message है उसका जवाब मिलेगा इसकी बाद में अगर इन पर नहीं मिलता है तो 9672634845 अब बहुत सारे student ऐसे करते हैं कि इस पर भी बात कर ली इस पर भी बात कर ली सात्यों ऐसा नहीं करना है क्योंकि टीम पहले ही लगी हुई है आपके परते कोल का जवाब दिया जा रहा है अभी तक चाहिए दिन के 500 कोल आ रहे हो चस्सो कोल आ रहे हो सबी का जवाब दिया जा रहा है और एक कभी ऐसा नहीं कि मिस कोल आ गया जवाब नहीं दिया गया है वाटसप मेसेज का इसके साथ में ही उनके कोल का जवाब दिया जा रहा है और दिया जाएगा सातियों अगर आपके कोई भी डाउट रहता है तो इन नम्रों को आपे सेव कर लो इसके बाद में सबसे पहला क्यूशन है आप्शन फोरम में कोलेज का करम चेंज कर सकते हैं क्या बिलकुल कर सकते हो बट आपे ने जो रिशिप्ट है मतलब आपे जो फीस है अकाउंसलिंग की वो कट करने से पहले चेंज कर सकते हो अगर आपने 5000 की फीस कट कर ली ने आपने वो पे कर दी इसके बाद में आप चेंज नहीं कर सकते और आपको पता है जो इमीतर वाले हैं बहुत ज्यादा उनको क्या रहती है जल्दी रहती है कि हमारे को तो क्या करना है पे करके और तुरंट आपका क्या करना है काम करना है त पर तुरंत पेम मत करो, सही, तो पहला समझ में आ गया कि अभी तक ऐसा कोई अपडेट नहीं है कि ओप्शन फोरम में आप चेंज करो, कोलेज के जो लिश्ट है, वो करम है, उसमें आप चेंज करो, चेंज नहीं हो शकता है, पहली समझ लेना, नेक्स्ट आता है, कि सर पेमेंट हो गया, बट सो नहीं हो रहा, सातियों ये गलती, किसी की नहीं है, ये गलती है, आपकी सबसे पहली, और दूसरी गलती है, इमीतर वाले की, सातियों, पेमेंट होने के बाद में कंटीनियू पर किलिए करना होता है, पर आप बेक कर देते हो और उससे payment pending में डल जाता है साथियो इसका solution अगर में बात करू या तो 24 गंटे में आपको show हो जाएगा कि आपका क्या हो गया payment done हो गया या फिर इसके लावा आपको दुबारा से pay करना होगा और वो total जो 10,000 है या 5,000 है वो refund होंगे जोतबूर युनिवर्सिटि के दुवरा बाद में क्योंकि अभी वो नई तो युनिवर्सिटि के पास में पूचे है तो इसके लिए आपको क्या करना है साथियों zwischen में हो जाता है तो ठीक बात है वरना क्या करना है वापस से आपको pay करने है और वापस से आपके counselling की process को complete करवानी है तो और बहुत सारे students अभी तक wait कर रहेगी 13 तारीकों करवाएंगे 13 तारीकों अगर बाकाइदा ऐसी कोई problem आजाती है ऐसा कोई issue आजाता है तब आप क्या करोगे तो साथियो अभी से पहले list बनाओ कि इस list के according मेरे को क्या करना है counselling करवानी है वो पहले से आप तेयार करो और फिर counselling करवाने जाओ कि सरे हमारे आफ़ास में कोई भी emitter नहीं है और हम counselling कहां से करवाएं और हम घर बेटे भी counselling करवा सकते हैं क्या बिल्कुल करवा सकते हो और वो भी एक emitter का charge होता है ने डेड़ सो दो सो रुपे होता है वैसे दो सो रुपे लेते है emitter वाले क्योंकि उनको बहुत चारे college बढ़नी होती है कम नंबर होते हैं उनके सही तो दो सो रुपे का उनके charge होता है और सातियों इन नंबरों पर आप call कर सकते हो emitter वाले का जो विश्वसनी है जो emitter वाला है उसके number दी जाएंगे वो call पर आपके घर बेटे आपके counselling करवाएगा और कोई fraud वाला system नहीं है emitter वाले की जिमेदारी मेरी है आराम से वो counselling करवाएगा पहले आपको list वेजएगा कि मैंने यह यह fill की है और फिर आपकी fees वो cut वाएगा सही और मैं एक चीज बता देता हूँ जो जेट की counselling के बारे में नहीं जानता है नो उसी मित्तर वाले से आप counselling करवाना भी मत सबसे पहली चीज़ यह आ जाती है अब इसके बाद में आती है कि सर रिजल्ट कब आएगा हमारा रिजल्ट कब आएगा साथियों आपको जो seat अलोट होगी नो वो 21 तारीक होगी मतलब आपका जो first counselling की जो seat मिलेगी ना आपको कि first counselling में हमारे को कहा कहा पर seat मिली कि वो आपको मिलेगी साथियों कहा पर कब मिलेगी वो आपको 21 अगस्त को मिलेगी इसके साथ में ही कि सर सब भी government college की हमारे को list चाहिए इसके लिए सबसे पहले क्या करना है प्ले श्टोर पर जाना है प्ले श्टोर पर bright agro classes आपको search करना है प्ले श्टोर पर है आपको ये एप मिलेगा bright agro classes का इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करते ही आपको install करना है इसको install करने के बाद में mobile number से आप login करोगे login करते ही आपको interface ये दिखाई देगा इसमें आपको इस पर क्लिक करना है three line पर क्लिक करना है एसा interface कुलेगा, इसमें आपको free material पर click करना है, free material पर click करना है, free material के बाद में यह interface कुलेगा, इसके बाद में jet information के बाद में इस पर click करना है, फिर आपको only government की list, PDF मिल जाएगी, new college की list मिल जाएगी, इसके साथ में ही seat matrix आपको मिल जाएगी और इसके साथ में ही jet की जो cut up है 2023 की वो मिल जाएगी documents कौन कौन से लगेंगे वो चीज़ें मिल जाएगी तो यह सारी चीज़ें आपको अपड़े application पर मिल जाएगी अगर play store से भी download नहीं होता है तो इन नमबरों पर message कर देना link आजाएगी और आपके कोई भी doubt है कोई भी समझे आ रही है आप comment box में comment कर सकते हो या workshop number पर message कर सकते हो आपके परते कोल का आपके परते कमेंट का जवाब दिया जाएगा अगर चैनल पर नहीं और ऐसे ही मैटवफोन वीडियोज के साथ में आप जुड़ना चाहते हो तो साथियो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि अपन मिलेंगे next वीडियो के साथ में तब के लिए जाए हिंज आपारे साथियों